मारबत और बड़गिया को मूल रूप से बुराई का प्रतीक माना जाता है और तानापुला के अवसर पर जुलूस निकाला जाता है। काले और पीले रंग के पुतलों को पीली और काली मारबत कहा जाता है। इन पुतलों को इतवारी और पूर्वी nagpur की गलियों से 10 किलोमीटर तक जुलूस के रूप में ले जाया जाता है और फिर जला दिया जाता है। ऐसा माना जाता है कि इन पुतलों के जलने से सारी नकारात्मकता जल जाती है। nagpur में पुरानी परंपरा और त्योहार आज मनाई जा रही है। आइए आपको मारबत की कहानी और अंग्रेजों और महामारी से इसके संबंध के बारे में बताते हैं। काले और पीले रंग के पुतलों को पीली यानी पीला और काली यानी काला मारबत कहते हैं। इन पुतलों को इतवारी और पूर्वी nagpur की गलियों से 10 किलोमीटर का जुलूस निकाल कर ले जाया जाता है और फिर जला दिया जाता है। ऐसा माना जाता है कि इन पुतलों के जलने से सारी नकारात्मकता जल जाती है। जुलूस के साथ एक मंत्र भी गाया जाता है, ईड़ा पीड़ा घेऊन जाके मारबत। माना जाता है कि काली मारबत भोंसला रानी बाकाबाई का प्रतीक है, जिन्होंने ब्रिटिश सत्ता के सामने आत्मसमर्पण कर दिया था। यह लोगों द्वारा उनके कृत्य के खिलाफ अपना गुस्सा दिखाने का तरीका था। माना जाता है कि पीली मारबत ब्रिटिश शासन के साथ साथ महामारी और बीमारी का भी प्रतीक है। हर साल ऐसे बैजा या शुभ शंकर भी होते हैं जो समाज द्वारा सामना की जाने वाली विशिष्ट बुराइयों को दर्शाते हैं। शराबखोरी, बढ़ती कीमतें, भ्रष्टाचार हर साल नए वर्तमान विषय होते हैं। पीली मारबत तराने तेली समुदाय द्वारा बनाई जाती है, जबकि काली मारबत नेहरू पुतला चौक के पास के दुकानदारों द्वारा बनाई जाती है। मारबत उत्सव धूमधाम से मनाया जा रहा है। इस उत्सव को लेकर लोग सड़कों पर जुलूस निकालकर गानों की धुन पर थिरकते नजर आए। लोग इस उत्सव को बुरी ताकतों और बीमारियों को दूर रखने के लिए मनाते हैं। यह अनूठा पर्व nagpur की खास पहचान है, जिसे हर साल nagpur के लोग मनाते हैं। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।